श्री गनेशाय नमहा, नमशकार दोस्तों, ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है, चंद्रमा मन का कारक है, हमारे मन पर जो भी उथार चड़ाओ आते है, वो चंद्रमा की स्तिती ले कर आती है, और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को तो आधर चंद्रमा की स्तिती आपकी कुंडली में बहुत बढ़िया रहेगी, आधर चंद्रमा आपकी कुंडली में भागय स्थान में है, यानि नौवे स्थान में रहेंगे, इस दिन आप शांत रहोगे, स्थिर रहोगे, उरजावान रहोगे, और आपको दिन भर प्रस पूररा फल सकता है। यह सारे काम आप आसानी से कर पायोगे। स्टूडंट्स के लिए भी ये दिन कापी अच्छा रहने वाला है। स्टूडंस को अच्छे समाचार इस समय में मिल सकते है। स्टूरेंट्स को अपनी मेहनत का पूरा फल मिलने की संभावना बनी हुई है बिजनेस करने वालों के लिए भी आज का दिन अच्छा रहेगा बिजनेस में अच्छे रिजर्ट्स मिलेंगे करीब करीब सारी चीजे आपके हिसाब से होती हुई दिखाई दे रही है भविश में अगर आपको कोई नया व्यापार शुरू करना है तो उसकी प्लानिंग कर सकते है नया व्यापार इस समय में शुरू करने की योग भी बन रहे है इसलिए डट कर मेहनत करे सब कुछ मेहनत से मिलता है कामों से मिलता है भाग्य के भरो से बैटने वालों को कभी कुछ भी नहीं मिलता लेकिन मेहनत का फल अवश्य मिलता है इसलिए प्रयास करना हमारे हाथ में है आप प्रयास जरूर करे आगे दिन अच्छे है अगर personal life की बात करते हैं love life की बात करें तो love life के लिए आपके सितारे इस समय में स्थीरताव शान्ती फैला रहे हैं love life के लिए दिन बहुत अच्छा रहेगा समय थोड़ा busy चल रहा है फिर भी 7 वक्त गुजारने के लिए समय अच्छा है स्वास्थे के लिए दिन पूरी तरह से सकारतनक है मानसिक तोर पर आप फिट रहेंगे फिजिकली भी आज आपकी सेहत बढ़िया रहेगी पुरानी परेशानिया कम होती नजर आएगी कुछ सेहत से जुड़े प्रॉब्लेम्स जो काफी समय से सता रहे थे उनमें भी आपको आराम इस समय में मिल सकता है इस दिन पीले रंग का इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और इस दिन तीन आंग आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है के आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा